नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्याम सुंदर, आप सभी को स्वागत करता हूं अपने चैनल The Chirper में। आज के इस एपिसोड में हम देखेंगे कि Lory कितने किस्म के साग खाते हैं। इसमें दिखाया जाएगा कर्मी साग, पालक साग और पुरुनी साग। वाटर स्पिनच, कर्मी साग, ये थोड़े रसीले साग होते हैं, इसमें वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है। इसका एक बेनिफिट ये भी है कि सिर्फ ठंड के मौसम छोड़ के बाकी गर्मियों में और बारिश में एक बार इसको लगा लें तो आप बार बार काट के इसको दे सकते हैं और ये मार्केट में भी आसानी से मिल जाता है। ये चिड़िया भी बहुत अच्छे से मज़े से खाते हैं। उसका जो स्टेम है उसको बहुत बढ़िया से खा लेते हैं, पत्ते भी खा लेते हैं। स्पिनच, पालक के साग, पालक के साग तो इंसानों को भी बहुत पसंद है, ये चिड़िया भी बहुत अच्छे से खाते हैं और ठंडे के मौसम में ये आराम से मिल जाता है। लेकिन मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि आजकल तो साल भर ये पालक का साग मिल जाता है। ठंडे के मौसम में पत्तियां जो होती हैं थोड़े नरम होते हैं, चिड़िया जितने मज़े से इसको खाते हैं। बाकी ठंडे के मौसम के बाद जो साग मिलते हैं वो थोड़ा मोटा किस्म का होता है, तो वो उसको उतना मज़े से नहीं खाते हैं। तो ठंडे के मौसम में आप भरपूर पालक का साग इनको दीजिए। पुरुनी साग, ये जो साग है शायद ये ख़रीदने को कहीं पे ना मिले, लेकिन ये साल में 7-8 महीने आप अगर अपने आसपास में देखेंगे ये नेचुरली बहुत उगते हैं। इनके पत्ते जो होते हैं थोड़ा मोटे मोटे होते हैं, चिड़िया बहुत मज़े से इसको खाते हैं और इसका न्यूट्रिशनल बेनिफिट भी इनको मिलना चाहिए क्योंकि एक नेचुरल चीज़ है। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जिन लोगों को मिले उसे कलेक्ट करके दीजिए। अगले एपिसोड में हम देखेंगे कि Lory कितने किस्म के वेजिटेबल्स खाते हैं। तब तक के लिए नमस्ते।